सभी को नमस्कार। Dr Awanish Pandey एक बार फिर से आपके साथ लाइव आया हूँ। आज दोस्तों हम चर्चा करेंगे विरुद्ध आहार के विषय में। विरुद्ध आहार एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय है जिसका वर्णन आयुर्वेद में आया है और इसमें यह बताया गया है कि हमको किन किन चीज़ों को एक साथ नहीं खाना चाहिए। विशेष रूप से हमें ये जानकारी होनी चाहिए, एक सामान्य व्यक्ति को एक जानकारी ये होनी चाहिए कि हमें किन किन भोज्य पदार्थों को एक साथ सेवन नहीं करना चाहिए और उसका क्या परिणाम हो सकता है। जनरली जो हमारी बीमारी होती है या हम, हमारा जो स्वास्थ्य गड़बड़ होता है उसका प्रमुख कारण यही होता है कि हम विभिन्न गुण वाली चीज़ों को एक साथ सेवन कर लेते हैं। उसी के विषय में हम लोग अभी बात करेंगे। तो साथियों, आयुर्वेद में तीन उपस्तंभ बताए गए हैं, आहार, निद्रा और ब्रह्मचर्य, जिसमें आहार बहुत ही महत्वपूर्ण है। हमारा जो डाइट है वो बहुत ही महत्वपूर्ण है और इसको महौषध भी कहा गया है। आहार को महौषध भी कहा गया है और आचार्य चरक ने यहाँ तक कहा है, देहो आहार संभवा, यानी कि जो हमारे शरीर का जो निर्माण होता है वो हमारे आहार से ही होता है। तो आहार का बहुत ही महत्वपूर्ण रोल है हमारे स्वास्थ्य के लिए, हमारे शरीर के लिए। आचार्य लोलिम्बराज ने यही ये भी कहा है कि पथ्य सति पदार्थस्य किम औषध निषेवण। संस्कृत में नहीं बताएंगे, अगर हिंदी में हमको ये समझना हो तो आपने देखा होगा कि जब भी हम लोग डॉक्टर को दिखाते हैं तो डॉक्टर के से हम ये जरूर पूछते हैं, डॉक्टर साहब क्या परहेज करना है इसमें। तो डॉक्टर आपसे जो परहेज बताता है तो वो इसलिए बताता है कि जब तक आप परहेज नहीं करेंगे उस दवा का कोई रोल नहीं है, जिसको हम लोग बोलते हैं पथ्य और अपथ्य, क्या खाना चाहिए क्या नहीं खाना चाहिए। आप दवा खा रहे हैं, साथ में गलत चीज़ों का भी सेवन कर रहे हैं जो उस दवा के साथ में नहीं खाना चाहिए, तो उस दवा का कोई मतलब नहीं है। और अगर आप रेगुलर पथ्य का सेवन कर रहे हैं, विरोधी आहार का सेवन नहीं कर रहे हैं, तो आप कभी बीमार पड़ ही नहीं सकते हैं। तो ये एक आयुर्वेद का कॉन्सेप्ट है, आचार्य लोलिम्बराज जी ने बताया है और ये बहुत ही महत्वपूर्ण कॉन्सेप्ट है। तो वैरोधिक आहार क्या है, इस पे हम लोग चर्चा करेंगे। एक सामान्य व्यक्ति को पता होना चाहिए कि हमारे शरीर में तीन दोष होते हैं, वात, पित्त और कफ। तो जो ये वात, पित्त और कफ होते हैं और हमारे शरीर में अग्नि, जठराग्नि जिसको हम लोग बोलते हैं, जो हमारे भोजन का पाचन करती है, एक सामान्य व्यक्ति को जठराग्नि तक ही सीमित रहना चाहिए। अग्नियाँ कई होती हैं, पंचभौतिक, पंच महाभूतों से भी अग्नियाँ हैं, तो जठराग्नि, धात्वाग्नि, भूताग्नि कई। लेकिन आप यूँ समझिए कि जठराग्नि जो हमारे भोजन का पाचन करती है, वो तीनों दोष हमारे शरीर में सात धातुएं होती हैं, रस, रक्त, मांस, मेद, अस्थि, मज्जा और शुक्र।
तीन मल होते हैं। तो इन सभी का साम्यावस्था में बने रहना, इक्विलिब्रियम में बने रहना, अगर ऐसा है तो मनुष्य स्वस्थ रहता है, हेल्दी रहता है। इसके साथ साथ मानसिक स्वास्थ्य भी बहुत ज़रूरी है। फिजिकल हेल्थ के साथ साथ मेंटल हेल्थ भी बहुत ज़रूरी है। और जो हमारा स्वास्थ्य है, कहीं कहीं हमारा जो शरीर है, हमारा स्वास्थ्य है, हमारे डाइट, हमारे आहार पे डिपेंड है। मिथ्या आहार है, अति मात्रा में आहार का सेवन, गलत आहार का सेवन, हीन मात्रा मतलब बहुत ज़्यादा मतलब नपातुला भोजन जिसको हम लोग प्रमितासन कहते हैं, है ना। तो इस तरीके से विषमासन हो गया, कई चीज़ें आयुर्वेद में बताई गई हैं। अध्यशन होता है जिसको मतलब पहले से डाइजेस्ट नहीं हुआ है भोजन, पहले वाला जो खाया है उसके बिना डाइजेस्ट हुए फिर से भोजन ग्रहण करना, ये कुछ चीज़ें आयुर्वेद में बताई गई हैं। उसी प्रकार से विरुद्ध आहार का भी एक कॉन्सेप्ट है, जो कि शरीर, दोष और धातु इन सभी को दूषित करके बीमारियों को उत्पन्न करता है। तो अगर विरुद्ध आहार को देखा जाए तो विरुद्ध आहार वात पित्त कफ जो हमारे शरीर में दोष होते हैं इनको उभार देते हैं, उभार देते हैं, शरीर से बाहर नहीं निकालते हैं। इन दोषों का भी हमने बताया ना कि साम्यावस्था में दोष रहना चाहिए, लेकिन विरुद्ध आहार, गलत आहार का सेवन करने से क्या होता है कि दोष हमारे शरीर में ट्रिगर का काम कर दिए जाते हैं। जैसे विरुद्ध आहार ट्रिगर का काम किया और ये दोष हमारे शरीर में उभर जाते हैं, बढ़ जाते हैं और लेकिन शरीर से बाहर नहीं निकल पाते हैं। तो ये बहुत ही खतरनाक अवस्था होती है विरुद्ध आहार। यद किंचित दोषम अश्राव्य न निर्हरति कायतः, मतलब दोषों को बढ़ा देते हैं लेकिन शरीर से बाहर हम उनको नहीं निकालते हैं, ऐसे आहार को वैरोधी आहार कहते हैं। उत्क्लेश्यत दोषान हरेद द्रव्यम यत तस्मासतः विरुद्धम तद्धिधातूनां प्रत्यनीकतया स्थितम, ऐसा बताया गया है विरुद्ध आहार के बारे में। इनके गुण जो आहार भिन्न भिन्न गुण वाले हों, उनके हमारे शरीर पे, हमारे ऊतकों पे अलग अलग कर्म हों। इस तरीके से वैरोधिक आहार जो है आयुर्वेद में कई तरीके के बताए गए हैं और उन सब के बारे में हम लोग बारी बारी से देखेंगे क्या है। तो सबसे पहले तो एक देश विरुद्ध बताया गया है। देश विरुद्ध का मतलब क्या होता है, जैसे कोई रेगिस्तान में रह रहा है, कोई अनूप देश, एक मरुभूमि जहाँ पे रेगिस्तान में जहाँ पे वर्षा बहुत कम हो रही है, एक बहुत जहाँ पे वर्षा ही वर्षा होती है, है ना। तो दोनों देखिए जो देश हैं, रहने के स्थान है, दोनों भिन्न भिन्न हैं। अब जो मरुभूमि वाला है, जहाँ पे रेगिस्तान वाला जो क्षेत्र है, वहाँ वैसे ही रूखा रूखा सब होता है और वहाँ का व्यक्ति और रूक्ष भोजन करता है, है ना। तो ये देश विरुद्ध कहा जाएगा। जहाँ पे बहुत पानी पानी है और वहाँ के लोग भी बहुत ऑयली चीज़ों को खाएं, तो वो जो है आपका देश विरुद्ध कहा जाएगा।
तो जो मरुभूमि में जो लोग रह रहे हैं उनको ज़्यादा रूक्ष भोजन नहीं करना चाहिए, थोड़ा सा ऑयली चीज़ों का सेवन करना चाहिए वहाँ पे। वैसे ही जो जहाँ पे पानी बहुत ज़्यादा हो रहा है, नमी बहुत ज़्यादा रहती है, ऐसी जगहों पे लोगों को बहुत ऑयली चीज़ों को सेवन नहीं करना चाहिए। दूसरा आता है काल विरुद्ध। काल हम समय को बोलते हैं, ठीक है। तो एक तरीके से हम कह सकते हैं इनटेक ऑफ कोल्ड और ड्राई सब्सटेंसेस इन विंटर। जैसे जाड़े का समय है, जाड़े में हम बहुत ठंडी चीज़ों को खाएं या बहुत रुक्ष या बहुत सूखी हुई चीज़ों को, जाड़े में वात बढ़ा रहता है और हम ठंडी चीज़ों का सेवन करेंगे, रुक्ष वस्तुओं का सेवन करेंगे, आहार का सेवन करेंगे, तो कहीं ना कहीं हमारे वात को और बढ़ा देता है। ये हुआ काल के विरुद्ध। तो जैसा काल होता है, गर्मी का टाइम है तो वहाँ पे हमको ठंडी चीज़ों का सेवन जैसे बताया जाता है। ठंड का समय है तो वहाँ पे ठंड शीत वाले जो द्रव्य हैं, आहार हैं, उनका सेवन नहीं करना है। तो ये हुआ काल के अनुसार। काल विरुद्ध अगर हम आहार सेवन नहीं करते हैं तो ये काल विरुद्ध हुआ। अग्नि, जैसा अभी मैंने बताया कि हमारे शरीर में अग्नियाँ होती हैं, तो अग्नि विरुद्ध क्या होता है? जैसे कि किसी की अग्नि बहुत कम होती है, किसी की अग्नि बहुत ज़्यादा होती है। तो अगर किसी की अग्नि बहुत कम है, मंदाग्नि जिसको बोलते हैं, और वो बहुत हैवी फूड ले ले, बहुत ज़्यादा भोजन गरिष्ठ आहार कर ले, तो मंदाग्नि की वजह से उसका प्रॉपरली जो है डाइजेशन नहीं हो पाता है। इसका उल्टा भी हो सकता है, किसी की अग्नि बहुत तेज है, बहुत तीव्र अग्नि है और वो बहुत नपा-तुला भोजन कर रहा है, तो क्या होगा कि जो उसकी तीव्र अग्नि है उसके धातुओं को भी जलाने लगेगी, है ना। आहार जब मिल नहीं रहा है तो उसकी धातुओं को भी जलाने लगेगी, तो वो कमज़ोर हो जाएगा। तो इसीलिए अग्नि के अनुसार भोजन करना चाहिए। जैसे हमारे शरीर की अग्नि है वैसा ही भोजन करना चाहिए। अगर ऐसा नहीं करते हैं तो वो अग्नि विरुद्ध हो जाएगा। अभी हमने आपसे चर्चा किया देश विरुद्ध, फिर काल विरुद्ध, फिर अग्नि विरुद्ध की बात की। इसके बाद आता है मात्रा विरुद्ध। ऐसा बताया गया है कि कुछ वस्तुओं को आ, समान मात्रा में लेने पे वो विष का कार्य करता है, जिसमें सबसे अच्छा उदाहरण आता है घी और शहद का। तो कभी भी घी और शहद को बराबर मात्रा में सेवन नहीं करना चाहिए, एक साथ मिला के सेवन नहीं करना चाहिए, सम मात्रा में, मतलब इक्वल अमाउंट में कभी भी घी और शहद को नहीं खाना चाहिए, विष का काम करता है, पॉइजन का काम करता है। साथ में विरुद्ध आता है, है ना। कोई कोई चीज़ किसी को सूट नहीं करती है, है ना। किसी किसी को कोई चीज़ जैसे ठंडी चीज़ किसी को सूट नहीं करती है, दही किसी को सूट नहीं करता है, है ना। तो जो चीज़ सूट नहीं कर रही फिर भी अगर वो व्यक्ति ले रहा है तो वो साथ में विरुद्ध हो जाता है।
वीर विरुद्ध वीर विरुद्ध बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मतलब आयुर्वेद में शीत वीर्य और उष्ण वीर्य दो ऐसे वीर्य बताए गए हैं, पोटेंसी जिसको हम लोग इंग्लिश में कह सकते हैं। तो उष्ण वीर्य के द्रव्यों को, उष्ण वीर्य वाला आहार के साथ हम शीत वीर्य वाला एक साथ अगर सेवन कर रहे हैं तो आपका वीर्य विरुद्ध हो जाएगा। अभी इसका एग्जाम्पल हम कुछ अभी आपको और बताएंगे। तो वीर्य विरुद्ध आहार का भी सेवन हमको नहीं करना चाहिए। इसी तरीके से दोष विरुद्ध भी बताए गए हैं, संस्कार विरुद्ध भी बताए गए हैं। फिर इसके बाद आता है कोष्ठ विरुद्ध। जैसे अभी हमने अग्नि की बात की, वैसे ही कोष्ठ भी अलग-अलग तरीके का होता है। कोष्ठ मतलब किसी का क्रूर कोष्ठ होता है, किसी का मृदु कोष्ठ होता है, मध्यम कोष्ठ। कोष्ठ हम ऐसे समझ सकते हैं कि जैसे किसी किसी को देखिए आप दूध पीने से ही विरेचन होने लगता है, लैट्रिन होने लगती है, है ना, लूज मोशन होने लगता है केवल दूध पीने से। किसी किसी को त्रिफला लेने पे भी बहुत हल्का प्रभाव पड़ता है। कोई कोई स्नोही का योग लेता है तो भी उसको बहुत कठिनाई से मल त्याग होता है। तो सबकी कोष्ठ की जो प्रकृति है सबकी अलग-अलग होती है, है ना। तो जिसको दूध से ही मल त्याग होने लग रहा है, लूज मोशन होने लग रहा है, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, उसको उसका जो कोष्ठ है मृदु है। और जिसको स्नोही देने पे भी मल त्याग बहुत कठिनाई से हो रहा है वो क्रूर कोष्ठ हो जाता है। तो वही यहाँ पे बताया जा रहा है कि कोष्ठ के विरुद्ध जैसा हमारा कोष्ठ है वैसा ही हमको आहार लेना चाहिए। अवस्था विरुद्ध, इसके बाद आता है अवस्था विरुद्ध। अवस्था विरुद्ध की अगर हम बात करते हैं तो इसमें देखिएगा indulgence in vata aggravating diet after physical stress, मतलब कि कभी कभी आपने देखा एक्सरसाइज करने के बाद हमारे शरीर में वात बढ़ जाता है, एक्सरसाइज करने के बाद वात डोमिनेंट हो जाता है, तो उस समय वात को ही बढ़ाने वाले हमको डाइट नहीं लेना चाहिए, है ना। वात को बढ़ाने वाले डाइट नहीं लेना चाहिए, खासकर एक्सरसाइज के बाद। या एक्सरसाइज हुआ, स्ट्रेस, बहुत स्ट्रेस में है उस समय भी आपका वात बढ़ेगा, है ना। तो बहुत तनाव में भी रहते हुए भोजन नहीं करना चाहिए, वातवर्धक आहार का सेवन नहीं करना चाहिए, ये आपका अवस्था विरुद्ध हो गया। अगर अवस्था विरुद्ध की बात करें तो आप देखिए ओल्ड एज में वात बढ़ा होता है, यंग एज में पित्त डोमिनेंट रहता है और बाल्यावस्था में कफ डोमिनेंट रहता है। ऐसा कहते हैं बच्चों में कफ बढ़ा रहता है, युवावस्था में पित्त बढ़ेगा और वृद्धावस्था में वात बढ़ा होता है, इसीलिए वृद्धावस्था में जो है ज्वाइंट पेन वगैरह बहुत ज़्यादा होते हैं लोगों को, हड्डी कमज़ोर हो जाती है, वो वात बढ़े होने से होता है। तो वृद्धावस्था में वात को बढ़ाने वाले आहार का सेवन कम करना चाहिए, युवावस्था में पित्त को बढ़ाने वाले आहार का कम सेवन करना चाहिए और वैसे ही बाल्य बच्चों में जो है कफ को बढ़ाने वाले आहार का सेवन कम कराना चाहिए। ये हुआ अवस्था विरुद्ध। अगर ऐसा नहीं करते हैं तो वो अवस्था विरुद्ध हो जाता है।
फिर इसके बाद आता है एक उपचार विरुद्ध भी यहाँ पे वर्णन आया हुआ है। उपचार विरुद्ध के मतलब क्या होता है कि ड्यूरिंग ट्रीटमेंट ठंडी चीज़ों के साथ में आ, जो है taking cold things after taking ghee, मतलब जैसे स्नेह द्रव्य हैं वहाँ पे बताया गया उष्ण पान करना चाहिए उनके बाद। जैसे हमने घी का सेवन किसी को कराया तो घी सेवन के पश्चात वहाँ पे उसको उष्ण द्रव्य देने पड़ेंगे। लेकिन अगर उष्ण न देके अगर हम ठंडा देते हैं, ये आपका उपचार विरुद्ध ऐसा एग्जाम्पल आया है आयुर्वेद में। पाक विरुद्ध भी हम कह सकते हैं, एक एग्जाम्पल इसका विरुद्ध आहार का पाक विरुद्ध भी है। Preparation of food with bad और रोटन फ्यूल, मतलब कुल मिला के जो कुकिंग हो रही है, जो पाक हो रहा है वो प्रॉपरली अगर नहीं हो रहा है। भोजन पकाना भी एक कला होती है, है? अगर वो प्रॉपरली नहीं पकाया जा रहा है, नहीं बनाया जा रहा है, तो आपका पाक विरुद्ध हो जाएगा। संयोग विरुद्ध एक आता है, संयोग विरुद्ध, तो यहाँ पे खट्टी चीज़ों को दूध के साथ कभी भी सेवन नहीं करना चाहिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि दूध के साथ में कभी भी खट्टी चीज़ों का सेवन नहीं करना चाहिए, ये आपका संयोग विरुद्ध हो जाता है। हृदय विरुद्ध क्या है, कोई कोई चीज़ हमको प्रिय नहीं होती है तो वो आपका हृदय विरुद्ध हो गया, ऐसी चीज़ों का सेवन नहीं करना चाहिए। बहुत भीड़ भाड़ एरिया में भी भोजन नहीं करना चाहिए, बहुत शोरगुल के साथ में भी भोजन नहीं करना चाहिए, जैसे बफर सिस्टम में लोग करते हैं, ये भी आयुर्वेद में मना किया गया है। इसको विधि विरुद्ध प्रॉपरली बैठ के भोजन करना चाहिए, बोल बोल कर भोजन नहीं करना चाहिए। अगर ऐसा करते हैं तो वो विधि विरुद्ध है, ऐसा भी आयुर्वेद में वर्णन है। तो कुल मिला के 18 प्रकार के वैरोधिक आहार के घटक आयुर्वेद में वर्णित हैं। तो एक सामान्य नागरिक होने के नाते हमको ये सब बातें जो है पता होनी चाहिए। कुछ अब यूँ समझिए कि इतना ये महत्वपूर्ण है वैरोधिक आहार कि मॉडर्न मेडिसिन में एक अलग ब्रांच ही है trophology. Trophology is the study of food combinations. तो बहुत ही महत्वपूर्ण है ये वैरोधिक आहार, मॉडर्न साइंस में भी पढ़ाया जाता है ट्रोफोलॉजी। तो आप समझ सकते हैं कितना महत्वपूर्ण है ये। जैसा कि अभी हमने बताया कि शहद अभी संस्कार विरुद्ध की बात की थी, तो वहाँ पे एक चीज़ अभी हमने आपको बताया कि घी और शहद को, घी और शहद को बराबर मात्रा में नहीं लेना चाहिए। वैसे ही घी को कभी, शहद को कभी भी गर्म करके नहीं लेना चाहिए, ये आपका संस्कार हो जाता है। तो कभी भी याद रखिएगा कि हमको शहद को हीट करके सेवन नहीं करना है, गर्म करके नहीं लेना है। मधु और सर्पी को समान मात्रा में, मधु यानी शहद और सर्पी मतलब घी, इन दोनों को कभी भी इक्वल अमाउंट पे हमको नहीं लेना है।
ध्यान रखिएगा, वैरोधिक आहार का, विरुद्ध आहार का सेवन करने से बहुत ही विषैला आम बनता है शरीर में, टॉक्सिक जिसको हम लोग बोल सकते हैं, आयुर्वेद में आम बोलते हैं। ये खाने वाला आम नहीं है, ये एक तरीके से विष होता है। आम is considered as a आम विष। तो ये गलत आहार के सेवन से हो सकता है, इसलिए कभी भी विरुद्ध आहार का सेवन मत करिए। दूध और मछली को एक साथ सेवन नहीं करना चाहिए। इससे जो आपका रक्त होता है, जो खून होता है, उसमें दूष मतलब ये दूषित करता है, रक्त को दूषित कर कर देता है। तो कभी भी दूध के साथ में मछली का सेवन नहीं करना चाहिए, ये आपका वीर्य विरुद्ध हो सकता है। जब ये हमने अभी थोड़ी देर पहले बताया था वीर्य विरुद्ध कि उष्ण वीर्य की चीज़ों को शीत के साथ में सेवन नहीं करना चाहिए, तो उसका एग्जाम्पल यही है, दूध और मछली को कभी भी एक साथ सेवन नहीं करना चाहिए। जो लोग नॉन वेजिटेरियन हैं उनको इस चीज़ का ध्यान रखना पड़ेगा। कुल मिला के हमको वैरोधिक आहार इसलिए ध्यान होना चाहिए कि कहीं न कहीं जो आम का फॉर्मेशन होता है, जो टॉक्सिक सब्सटेंसेस बनते हैं बॉडी में, उससे बचाव होता है। तो ध्यान रखिएगा, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है कि हमको अगर आम विष से बचना है तो हमको प्रॉपरली वैरोधिक आहार का सेवन नहीं करना है, उससे अपने आप को बचाना है। कभी-कभी होता क्या है कि व्यक्ति साथ में हो जाता है, जो चीज़ें अभी हमने आपको बताई हैं वो नहीं मानता है, फिर भी धीरे-धीरे हैबिचुअल हो जाता है, उसको इन सब चीज़ों का कोई असर नहीं पड़ता है। मतलब वो आ, दूध के साथ में मछली खा सकता है लेकिन उसके ऊपर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। ठीक है, जो भी बातें मना की गई हैं अगर वो ऐसा करता है उसके ऊपर असर नहीं पड़ता है, तो इसको साथ में विरुद्ध सॉरी इसको बोलते हैं कि आ, वो प्रॉपरली उसको इनटेक कर ले रहा है, उसके ऊपर कोई उसके शरीर पे उतना प्रभाव नहीं पड़ रहा है। तो ये धीरे धीरे जो है अभ्यास से हुआ है ये। तो ऐसा नहीं है कि हम अभ्यास करने में ही लग जाएं, अभ्यास करने की तरफ मत बढ़िए कि हाँ चलिए एक बार बीमार होंगे, दो बार बीमार, फिर हमारी हैबिट पड़ जाएगी, ऐसा मत प्रयास करिए, नुकसान करेगा वो। तो किसी किसी में देखा गया, सब में ऐसा नहीं होता है। तो कुछ कुछ लोगों में सबकी प्रकृति अलग अलग होती है, तो प्रकृति अलग अलग होने से किसी किसी पे दुष्प्रभाव नहीं देखे जाते हैं, है ना। तो वहाँ पे इम्यूनिटी भी रीज़न हो सकता है, किसी किसी की इम्यूनिटी बहुत स्ट्रांग होती है, वो भी फैक्टर वहाँ पे हो सकता है। तो ये सब चीज़ें हम लोग को ध्यान रखनी चाहिए। एक और महत्वपूर्ण आता है बात कि ये जो आपका वैरोधिक आहार है, इसके सेवन से कहीं ना कहीं इम्पोटेंसी और इनफर्टिलिटी भी क्रिएट होता है। आप देख रहे होंगे ज़्यादातर, पहले तो ऐसा नहीं था, आजकल ज़्यादातर ओपीडी में पेशेंट्स ऐसे आते हैं, इरेक्टाइल डिसफंक्शन के इस तरीके के तमाम ऐसे केसेस देखने को मिलते हैं। उसका मेन वजह यही हो सकता है कि हमारे आहार में जो है वैरोधिक आहार का सेवन ज़्यादा करने से ऐसा हो सकता है।
तो इम्पोटेंसी और इनफर्टिलिटी के केसेस भी बढ़ रहे हैं विरुद्ध आहार के सेवन से, तो इसलिए इसके सेवन से बचना चाहिए। व्रत उपवास में क्या करते हैं, दूध को केले में मिला के, दूध और केला मिला के लोग सेवन कर रहे हैं। ध्यान रखिएगा, दूध और केला को कभी भी एक साथ सेवन नहीं करना चाहिए। अगर ऐसा करते हैं तो कई स्किन डिजीज हो सकते हैं, डायबिटीज़ हो सकता है, रूमेटाइड आर्थराइटिस हो सकता है और ओबेसिटी हो सकती है, मोटापा बढ़ सकता है। तो कभी भी दूध को और केला को एक साथ सेवन नहीं करना चाहिए। दूध, रोटी और सब्जी सबको एक साथ सेवन मत करिए। दूध के साथ में भिगोए हुए जो चने होते हैं वो कभी भी सेवन मत करिए एक साथ, क्योंकि इससे भी स्किन डिजीज़ हो सकते हैं। सलाद खाने के बाद कभी भी दूध मत लीजिए। अगर आप सलाद खाने के बाद दूध का सेवन करते हैं, इससे भी आपका स्किन डिजीज़ हो सकता है और रनिंग नोज जिसको हम लोग जुकाम कह सकते हैं, आर्थराइटिस भी हो सकता है, डायबिटीज़ हो सकता है और सांस की परेशानी हो सकती है अगर आप सलाद खाने के बाद दूध पीते हैं तो। तो ऐसा मत करिए। लगातार पनीर का सेवन नहीं करना चाहिए, इससे आपका पाचन तंत्र गड़बड़ हो सकता है, आर्थराइटिस हो सकती है। दही को सलाद के साथ में नहीं खाना चाहिए, इससे आपके शरीर में रक्त की कमी हो सकती है और हार्ट से संबंधित बीमारियां हो सकती हैं, सर में दर्द हो सकता है। तो कभी भी दही और सलाद को एक साथ मत लीजिए। रात में हो सके तो दही खाने से बचिए। नॉनवेज के साथ में सलाद का सेवन भी कम करिए, ये भी आपको कई प्रकार के स्किन डिजीज़, फीवर हो सकता है, एनीमिया हो सकता है और आपका डाइजेस्टिव सिस्टम जो है ये बिगड़ सकता है। तो कभी भी नॉनवेज के साथ में सलाद का सेवन न करें, ये भी वैरोधिक आहार है एक तरीके से। बाहर से आइए कभी भी, हालांकि ये थोड़ा सा इस टॉपिक से हट के है, लेकिन कभी भी धूप से आइए तो तुरंत ठंडे पानी से स्नान मत करिए। बिना मल त्याग किए हुए भोजन मत करिए, पहले स्नान कर लीजिए तब भोजन करिए। ऐसा नहीं पहले आपने भोजन कर लिया तब आप स्नान करने गए हैं। ये सब चीज़ें आपको अपनी हैबिट में लाना होगा। इसीलिए मैंने बताया कि आयुर्वेद में जो तीन स्तंभ हैं, उपस्तंभ, आहार, निद्रा और ब्रह्मचर्य। आहार को महौषध कहा गया है। अगर आपका डाइट प्रॉपर है, आपका आहार प्रॉपरली आप ले रहे हैं तो आप कभी बीमार नहीं पड़ सकते हैं। वैसे भी आयुर्वेद में और भी कई कॉन्सेप्ट हैं, दिनचर्या है, ऋतुचर्या है, आहार है, निद्रा है, है ना। तो तमाम ऐसी चीज़ें हैं, रसायन औषधियों के बारे में बताया गया है। तो अगर हम प्रॉपरली इन सब चीज़ों का सेवन करते हैं, जो आयुर्वेद में बताए गए नियम हैं, अगर हम उनका प्रॉपरली पालन करते हैं तो हम स्वस्थ रहेंगे। चलते चलते बस यही कहेंगे, सर्वमन्यत परित्यज्य शरीरम अनुपालयत तद्भावे ही भावानाम सर्वभावम ही शरीरणाम।
सारे मोह माया जितने भी कार्य हैं सब कुछ त्याग करके पहले अपने शरीर के प्रति आप सतर्क रहिए, क्योंकि हमारा अगर शरीर स्वस्थ है तभी हम सारे कार्य कर सकते हैं। आपने देखा हो कभी बीमार अगर पड़ जाते हैं तो कुछ भी करने की इच्छा नहीं होती है। इसीलिए आचार्य चरक ने निदान स्थान बताया, सर्वमन्नत प्रत्यय शरीर मन पालय तद्भावे ही भावानाम सर्वभाव में शरीरणाम। वाग्भट भी कहते हैं नरोहिता हार विहार सभी समीक्षित कार्य विषय सकता दाता सम सत्य पर क्षमावान आप सेवी भवति अरोगा। जो व्यक्ति निरंतर हितकर आहार विहार का सेवन करता है, और भी कई बातें बताई हैं। तो मोस्ट इम्पोर्टेंट क्या है, हितकर आहार जो हमारे शरीर के लिए हितकर है वही आहार सेवन करना चाहिए। कभी भी वैरोधिक आहार का सेवन नहीं करिए। हित भुक, मित भुक और ऋत भुक बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका पालन करिए। फिर किसी टॉपिक पे हम जल्द मिलेंगे। स्वस्थ रहिए, प्रसन्न रहिए। नमस्कार।